दोस्तों, इस वीडियो पर आपको बताने वाले हैं, अगर आप इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में खाता खुलवाए हैं और अभी तक आप इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का मोबाइल बैंकिंग रजिस्टर्ड नहीं किए हैं तो दोस्तों आप इस वीडियो के माध्यम से आसानी से इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का मोबाइल बैंकिंग रजिस्टर्ड कर सकते हैं। तो दोस्तों, इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में काफ़ी सर्विस मिलता है, जैसे आप किसी भी प्रकार का बिजली भुगतान कर सकते हैं, मोबाइल चार्ज कर सकते हैं, कहीं पर आप पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं, पैसा आप चेक कर सकते हैं और आप मिनी स्टेटमेंट भी दोस्तों आप देख सकते हैं। दोस्तों, आप इन सभी प्रकार का लाभ लेना चाहते हैं तो सबसे पहले इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखना होगा और इस वीडियो को देखकर आसानी से आप इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में मोबाइल बैंकिंग रजिस्टर्ड कर लेंगे। तो सबसे पहले इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में मोबाइल बैंकिंग रजिस्टर्ड करने के लिए अपने मोबाइल फ़ोन में प्ले स्टोर ओपन करेंगे और सर्च बॉक्स में टाइप करना है India post payment bank mobile banking, या फिर दोस्तों लिखना है IPPB mobile banking. लिखने के बाद दोस्तों आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके ओपन कर लेंगे। इस एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। तो दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे होंगे India post payment bank mobile banking, और यहाँ पर अगर खाता खोलना चाहते हैं तो यहाँ से आप खोल सकते हैं ओपन your account now के ऊपर क्लिक करके। दोस्तों तो सबसे पहले यहाँ पर लॉगिन के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर account number, customer ID, date of birth और यहाँ पर मोबाइल नंबर डालना है। उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे रजिस्टर्ड, तो यहाँ पर आपको डाल लेना है सही से और यहाँ पर रजिस्टर्ड कर लेना है। तो दोस्तों आपको अकाउंट नंबर खाता खुलवाते समय मिला होगा और कस्टमर आईडी भी दोस्तों उस पर आपका लिखा होता है। तो चलिए यहाँ पर हम डाल लेते हैं। यहाँ पर अकाउंट का डिटेल्स डालकर दोस्तों यहाँ पर आपको रजिस्टर्ड के ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको एक पिन डालना है। तो यहाँ पर आप अपना मनपसंद का पिन डाल लेंगे और यहाँ पर आपको कंफर्म पिन डाल देना है और यहाँ पर आपको सेट पिन के ऊपर क्लिक करना है। और यहाँ पर दोस्तों आप देख पा रहे होंगे सिक्योरिटी क्वेश्चन। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको अपना सिक्योरिटी क्वेश्चन डालना होगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको बताया जा रहा है कि आपका किस जगह जन्म हुआ था, तो यहाँ पर आपको जगह डाल देना है। तो चलिए यहाँ पर जगह डाल लेते हैं और यहाँ पर बताया जा रहा है आपका स्कूल कहाँ पे है, तो यहाँ पर आप अपना स्कूल का नाम डाल देंगे और यहाँ पर आपका फेवरेट फ्रेंड, तो यहाँ पर जो आपका फेवरेट फ्रेंड होगा दोस्तों यहाँ पर डाल लेंगे। और यहाँ पर टीचर का नाम बोल रहा है तो यहाँ पर आप टीचर का नाम डाल देंगे। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे सबमिट, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अलाउ के ऊपर क्लिक करेंगे और अलाउ के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको जो मोबाइल नंबर डाले हैं उसी नंबर पर आपको एक ओटीपी भेज दिया गया है। यहाँ पर आपको डालकर दोस्तों यहाँ पर वेरीफाइड कर लेना है। तो चलिए यहाँ पर हम ओटीपी डाल लेते हैं। आपका जो ओटीपी।
होगा दोस्तों, यहाँ पर सही सही आप डाल लेंगे। ओटीपी डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि जो आपका इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में मोबाइल बैंकिंग रजिस्टर्ड करने के लिए यहाँ पर फॉर्म भरे थे, यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन हो चुका है। तो यहाँ पर आपको लॉगिन के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर जो आप पिन डाले थे यहाँ पर डालकर लॉगिन कर लेना है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि काफ़ी सर्विस देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों आप आसानी से इन सभी सर्विसों को फ्री में यूज कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर देख पा रहे होंगे बैलेंस चेक करने के लिए यहाँ पर क्लिक करना है इस आइकन के ऊपर, और मिनी स्टेटमेंट देखने के लिए मिनी स्टेटमेंट के ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको लेन देन पता हो जाएगा कि कितना पैसा आया है और कितना पैसा आपको यहाँ से ट्रांसफ़र किया गया है। और यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको काफ़ी सर्विस मिल जाता है। यहाँ पर बिजली भुगतान कर सकते हैं, मोबाइल चार्ज कर सकते हैं। अगर आप कहीं पैसा भेजना चाहते हैं तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे सेंड मनी। तो दोस्तों आप आसानी से इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में मोबाइल बैंकिंग रजिस्टर्ड करके दोस्तों आप इन सभी सर्विसों को लाभ ले सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करें। दोस्तों अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेंगे। चलिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।